Princess cut blouse. आज मैं आपके लिए प्रिंसेस कट ब्लाउज लेकर आई हूँ। तो यहाँ पे ये साड़ी है जिसके साथ मैं प्रिंसेस कट ब्लाउज बनाने वाली हूँ एंड साथ में ही यहाँ पे प्लीट्स वाली जो है स्लीव्स बनाने वाली हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे ये इस तरह की साड़ी है जिसके साथ पूरा रेड कलर का ब्लाउज है। ये है रेड कलर का बिल्कुल रेड डिज़ाइन में ब्लाउज है। तो आज हम करते हैं प्रिंसेस कट ब्लाउज की कटिंग और मार्किंग। पूरा मैं इसमें आपको बताने वाली हूँ कि किस तरह से हमने प्रिंसेस कट ब्लाउज की मार्किंग और कटिंग करनी है बहुत ही आसान तरीके से। छोटे छोटे टिप्स हैं जो आपको मैं बताने वाली हूँ एंड साथ में ही हम इसकी स्टिचिंग करेंगे, लेकिन वो अगर आप बोलेंगे तभी मैं स्टिचिंग की वीडियो डालूँगी। बट फिलहाल के लिए आज मैं आपके साथ कटिंग की वीडियो शेयर करने वाली हूँ कि प्रिंसेस कट ब्लाउज आप बहुत आसानी से कैसे कट करके रेडी कर सकते हैं। तो ये है साड़ी का ब्लाउज पीस जिसको मैंने अलग कर लिया है। अब इसकी ना दोनों साइडों पे, एक साइड पे इस तरह से डबल में पट्टी है और एक साइड पे इस तरह से सिंगल में पट्टी है। तो जिस तरफ पे सिंगल में पट्टी है उस तरफ से हम बैक पल्ले का कटिंग करेंगे, मतलब ब्लाउज का बैक पीस हम कट करके रेडी करेंगे। तो यहाँ पे चौदह इंच मेरे को जो है अपनी लेंथ रखनी है तैयार, तो मैं पंद्रह इंच मतलब एक इंच एक्स्ट्रा लेके तो यहाँ पे मार्क कर दूंगी। सबसे पहले हमने लेंथ मेजर कर लेनी है, मतलब चौदह इंच रेडी आती है तो एक इंच एक्स्ट्रा रखेंगे हम सिलाई के लिए, वो पंद्रह इंच पे हम इसको मार्क कर देंगे, ठीक है। तो ये सबसे पहले हमारी मार्किंग होगी और सबसे पहले हम बैक पल्ला कट करेंगे, फ्रंट हम बाद में कट करेंगे क्योंकि फ्रंट में कुछ चीज़ें हैं जो हमें बैक से डिफरेंट रखनी होती हैं। अब यहाँ पे देखिए मैं फिर से इसको डबल कर दिया है मैंने, और डबल आपने उतना ही करना है जितनी आपकी फिटिंग है प्लस एक्स्ट्रा मार्जिन जो मैं अभी आपको बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले शोल्डर की हम यहाँ पे मार्किंग करेंगे, तो शोल्डर जैसे चौदह इंच होता है तो उसका हाफ हम सात इंच पे मार्क कर देंगे, ठीक है। तो जितना भी शोल्डर है उसका हाफ करके यहाँ पे मार्क कर देंगे। अब हम आर्म होल की कटिंग करेंगे, मार्किंग करेंगे, तो यहाँ पे साढ़े छः इंच मैंने आर्म होल रखा है, ठीक है। आर्म होल थोड़ा सा कम रखना है ब्लाउज में शोल्डर से, लेकिन कुर्ती की कटिंग में बराबर रखना होता है आर्म होल और शोल्डर, ठीक है। अब यहाँ पे फिटिंग की मार्किंग करेंगे, दस इंच पे मैंने फिटिंग की मार्किंग कर दी है, प्लस उसमें हम दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन देंगे, बारह इंच पे हम यहाँ मार्क करेंगे। तो ये यहाँ पे हमने दो मार्किंग कर ली। अब इसको मिला देंगे आर्म होल वाली लाइन के साथ। अब यहाँ से डेढ़ इंच हम अंदर की ओर एक मार्क लगाएंगे इस तरह से। डेढ़ इंच पे मार्क करने के बाद इसको एक गोलाई की शेप दे देंगे, आर्म होल वाली गोलाई की शेप, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरह से ये गोलाई की शेप देने के बाद हम आ जाएंगे कमर की मार्किंग के लिए। तो यहाँ पे साढ़े आठ इंच जो है वो कमर की मार्किंग है, और उसके बाद हमने जो बैक साइड पे दो टक्स लगाने होते हैं जिसमें हमने एक एक इंच का फ्रंट और बैक साइड पे लगाना होता है, तो उसके लिए हम एक इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे प्लस दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन, ठीक है। ये जो हमने एक इंच बीच में लिया है, ये जो प्लीट्स पड़ती है ना बैक पल्ले में दो साइड पे, तो हमने उसके लिए यहाँ पे एक इंच जो है एक्स्ट्रा ले लिया और दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन, समझ गए। अब इनको हम मिला देंगे जो एक्स्ट्रा मार्जिन है उनको और जो फिटिंग है उसको। अब यहाँ पे नेक की हम कर लेते हैं मार्किंग, तो तीन इंच मैंने ब्रॉड रखा है नेक को।
अब जो बैक नेक में डीप बना रही हूँ, वो बना रही हूँ दस इंच। तो यहाँ पे मैं टेन इंच जो है डीपनेस रख रही हूँ, आप यहाँ पे कम भी रख सकते हैं, जैसे सात, आठ, नौ, जितना भी आपको डीप रखना हो। मैं थोड़ा सा ज़्यादा डीप रख रही हूँ, दस इंच तक रख रही हूँ। तो तीन इंच ही मैं जो डीपनेस है उसको ब्रॉड भी रखूँगी और ये एक बॉक्स बना दूँगी। अब ये बॉक्स बनाने के बाद हम इसको एक गोलाई की शेप दे देंगे, मतलब सिंपल सा एक नेक बना रही हूँ मैं, ज़्यादा डिज़ाइन वाला नहीं है ये। बैक साइड पे राउंड सा मैंने कर्व दे दिया है। अब ये जो फिटिंग की सिलाई आएगी इसको भी हम आपस में मिला देंगे यहाँ पे। तो बस ये हमारी जो बैक पल्ले की मार्किंग है ना, ये पूरी डन हो चुकी है। बैक पल्ले की मार्किंग हमेशा पहले करनी चाहिए और फ्रंट की बाद में। तो यहाँ पे ये बैक पल्ला हमने कट करके रख दिया साइड पे, तो ये हमारा बैक पल्ला कट हो चुका है। तो चलिए अब चलते हैं फ्रंट पल्ले की तरफ। तो सबसे पहले ना मैंने यहाँ पे एक इस तरह से पेपर ले लिया है और इस पेपर के साइड पे हम आधा आधा इंच की लाइन ड्रॉ कर देंगे। ये आधा आधा इंच हमको एक्स्ट्रा छोड़ देना है, इसको हमने बीच में नहीं रखना है। अब ये आधा आधा इंच आपको वहाँ छोड़ना है, जैसे आप बैक साइड पे अगर ओपन रख रहे हो तो वहाँ पे आपको ये आधा आधा इंच छोड़ना है, अगर फ्रंट साइड पे ओपन रख रहे हो तो वहाँ पे आपको ये आधा आधा इंच छोड़ना है। किसके लिए? वो जो हाई हुक और पट्टी वगैरह लगती है उसके लिए हमने ये आधा आधा इंच छोड़ना होता है। चलिए अब चलते हैं, यहाँ पे जो बैक पल्ला है उसको मैंने रख दिया है सीधा इसके ऊपर। ये आधा इंच वाली जो लाइन है इसको छोड़ के फिर रखना है पल्ले को। अब हमने एज it is draw करना है जैसा जैसा हमने बैक पल्ला कट किया है। तो यहाँ पे पूरा हम इसी तरह से ड्रॉ कर लेंगे पेपर के ऊपर। अब ये जो पेपर कटिंग आप करते हो ना, अच्छे से इसकी कटिंग करके एक रख लो। जब भी ब्लाउज कट करना हो जस्ट इस पेपर कटिंग को रखो और बस ड्रॉ कर लो। अब ऊपर से तो बराबर रखना है, लेकिन नीचे से हमने आधा आधा इंच एक्स्ट्रा रखना है। ये देखिए मैंने आधा आधा इंच नीचे से एक्स्ट्रा रख दिया है। तो अब हम इस पल्ले को हटा देते हैं, ये हमारी मार्किंग हो चुकी है। लेकिन अब हमको फ्रंट साइड पे बहुत सारी और मार्किंग है जो करनी होती है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले ये 10 इंच हमारी फिटिंग आ रही है तो इस पे हम मार्क कर लेंगे। और फिर उसके बाद यहाँ पे आधा आधा इंच हमने फ्रंट आर्म होल को डीप करना है बैक आर्म होल से, ठीक है। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले ये आधा आधा इंच जो है फ्रंट पल्ले का जो आर्म होल है इसको मैं आधा आधा इंच डीप कर रही हूँ, मतलब अंदर की ओर निशान लगा दिया है। अब उसके बाद हम आ जाते हैं कमर वाली साइड पे। तो यहाँ साढ़े आठ इंच मेरी जो फिटिंग आएगी उसमें हमने दो इंच एक्स्ट्रा मिलाना है। किसके लिए? जो हमने फ्रंट साइड पे प्रिंसेस कट देना होता है उसके लिए दो इंच हमने एक्स्ट्रा लेके यहाँ पे साढ़े दस इंच पे मार्क कर दिया। ये देखिए अब इसके आगे आपको एक्स्ट्रा मार्जिन दो इंच का देना है, ठीक है। दो इंच जो हमारा वो कट जाएगा, वो प्रिंसेस कट में आएगा और एक्स्ट्रा दो इंच मार्जिन ये हमने दे दिया, ठीक है। तो ये ध्यान से यहाँ पे ये वाली मार्किंग जरूर करना। साढ़े आठ इंच मेरी फिटिंग है, उसमें दो इंच मैंने प्रिंसेस कट के लिए डाल दिया, साढ़े दस, और उसमें दो इंच मैंने जो है एक्स्ट्रा मार्जिन दे दिया, ठीक है। तो साढ़े बारह इंच पे मैंने यहाँ मार्क करके इसको मिला दिया आगे।
तो अब हमने ये ड्रॉ कर दिया है लाइन जो एक एक्स्ट्रा हमारा आया है, वो हमने लाइन ड्रॉ कर दिया है। तो बाद में अब हम प्रिंसेस कट भी करेंगे, लेकिन उससे पहले हम नेक की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे थ्री इंच ब्रॉडनेस रख लेनी है, लेकिन जो आधा इंच वाली हमने लाइन लगाई है ना, उसको छोड़ के करनी है ये मार्किंग, उसको कहीं भी आपने बीच में इन्वॉल्व नहीं करना है। तीन इंच हमने ब्रॉड रखना है, नीचे से भी सात इंच डीप रखा है फ्रंट नेक मैंने, और बस इसको एक राउंड सा शेप दे देंगे इस तरह से। ये हमने सात इंच डीप रखा है फ्रंट नेक। चलिए अब चलते हैं यहाँ पे, और जो जो फिटिंग की हमारी जो लाइन आएगी इसको भी हम ड्रॉ कर देते हैं, ठीक है। एक एस्टिमेट के साथ इसको भी ड्रॉ कर दिया है हमने। बाद में जो हम इसको, जब हम इसका फाइनल जो फिटिंग की सिलाई करेंगे उस टाइम फिर से एक बार मेजरमेंट ले लेंगे। तो यहाँ पे अब चलते हैं हम, जो हमने ये जो हमने प्रिंसेस कट जो लगाना होता है वो हमने 10 इंच पे सबसे पहले यहाँ ऊपर से मार्किंग लेनी होती है। शोल्डर से नीचे हम 10 इंच पे मार्क करेंगे। अब देखिए यहाँ ऊपर से हमने लेना होता है 10 इंच जो है, वहाँ से 4 इंच हमने लेना होता है। देखिए इस तरह से ये जो आधा इंच वाली हमने साइड पे लाइन रखी है ना, यहाँ से 4 इंच पे मार्क करना है। और जब आप नीचे चले जाते हो कमर वाली साइड पे तो यहाँ से साढ़े तीन इंच पे मार्क करना है। ऊपर से देखिए चार इंच पे मैंने मार्क किया है और नीचे से साढ़े तीन इंच पे मार्क करना है, ठीक है। आधा इंच नीचे से कम रखना होता है। तो ये देखिए ऊपर से हमने शोल्डर से लाना है दस इंच पे ये जो निशान लगेगा, प्रिंसेस कट हमारा दस इंच से नीचे होता है, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पे देखिए ये जो हमारा सेंटर पॉइंट आता है वहाँ से आधा इंच हम आगे की ओर निशान लगाएंगे। ये देखिए ये जब हम बॉक्स बनाते हैं ना आर्म होल का, उससे आधा इंच जो आगे की ओर हमने ये निशान लगा दिया है। और अब इन तीनों पॉइंट्स को हमें आपस में मिला देना है, ठीक है। यहाँ देखिए इस तरह से हमने इन तीनों पॉइंट्स को आपस में मिला देना है और इसके बाद होगा प्रिंसेस कट की मार्किंग। तो ये एक लाइन जब हमने ड्रॉ कर दी उसके बाद ये देखिए दो इंच का हमने गैप दे देना है इसके बीच में, ठीक है। फिटिंग वाली साइड पे देना है, दूसरी साइड पे नहीं, फिटिंग वाली साइड पे। यहाँ पे हमने फिटिंग की सिलाई करनी है। अब इसको इस तरह की शेप में कुछ मिलाना है। ये दस इंच पे हमने निशान लगाया था ना, वहाँ से नीचे मिलाना है, वहाँ से नीचे इस तरह से गोलाई से आगे से नीचे की ओर लेके मिला देना है। तो अब ये देखिए इस तरह से मैंने इसको मिला दिया है। उसके बाद हम जो बैक पल्ला है उसको रखेंगे और इस तरह से ना बस आर्म होल को आपस में मिला के और फिर उसके बाद इसको आधा आधा इंच, वैसे आप नॉर्मल अगर मेजरमेंट लोगे तो आधा इंच इसको हाई कर देना साइड से, और आगे से भी इसको आधा इंच हम हाई कर देंगे। इस तरह से आधा आधा इंच साइड से हाई होगा, बीच से बराबर रहेगा। तो चलिए अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। यहाँ पे ये कटिंग कर ली हमने और इसको पूरा इसी तरह से एज it is हमको कट कर लेना है। प्रिंसेस कट भी हमने इसी तरह से करना है जैसा ये मार्क किया है। तो यहाँ पर देखिए ये पूरा मैंने कट कर लिया है, नेक भी कट कर ली है और ये प्रिंसेस कट वाला जो बीच में ये पीस है इसको निकाल के हमने अलग कर दिया है। बस इसके निकलने से ही प्रिंसेस कट जो है उससे ब्लाउज की फिटिंग बहुत अच्छी आती है।
अब जो हमने ये कटिंग की है, इस कटिंग को हमने पेपर के ऊपर रख, सॉरी कपड़े के ऊपर रखना है और आधा आधा इंच एक्स्ट्रा रखना है इस साइड से। यहाँ से हमने इसको सिलाई देनी है, यहाँ से हमने प्रिंसेस कट दिया है ना, उस साइड से हमने इसको आधा आधा इंच एक्स्ट्रा रखना है और बस इसको कट कर लेना है। जैसे जैसे इसको हमने यहाँ रखा है उसी तरह से सेम हमको इसको कट कर लेना है। बाकी तो बराबर रखना है, सिर्फ जहाँ से हमने इसकी जहाँ से जोड़ना है इसको वहाँ पे हमने आधा आधा इंच एक्स्ट्रा रख दिया है। तो यहाँ पूरा इसको हम कट कर लेंगे और ये देखिए इस तरह से ये कपड़ा कट चुका है। अब बस हमको इसको, इसकी स्टिचिंग करनी है और उसके बाद अब ये साइड पे जो जॉइंट है इसको भी हम अलग-अलग कर देंगे। इस कपड़े में ये जॉइंट है साइड पे, इसको अलग कर देंगे और ये हमारी हो गई फ्रंट पल्ले की कटिंग। तो यहाँ पे ये जो पेपर है इसको रख देना संभाल के, जब आप अगर इस तरह से कटिंग करते हो तो कभी भी ब्लाउज कट करना हो रखो और कट कर लो। अब ये पीस हमारा बचा है, इसकी हमने बनानी है स्लीव्स। तो इसको हम पहले इस तरह से करके जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको कट करके निकाल देंगे और बराबर करके हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे इसको हम फोर लेयर में कर देंगे, दो स्लीव्स की कटिंग हो रही है। आगे की ओर आधा आधा इंच हम कपड़ा छोड़ देंगे और जो पीछे हमने जो दस इंच पे मार्क करना है जो हमारी लेंथ है स्लीव्स की। अब यहाँ से ऊपर सात इंच पे हम मार्क कर देंगे, जितना कपड़ा हमारे पास बचा हुआ है बस इसकी प्लीट्स आएंगी। तो यहाँ से अब देखिए ये सात इंच पे आया है, इतना कपड़ा हमारा एक्स्ट्रा है तो मैंने पूरा ही ले लिया है। इसमें दस इंच हमारी फिटिंग रहेगी स्लीव्स की, तो उस पर हमने एक लाइन ड्रॉ कर दिया और आधा इंच आगे की ओर हमने एक्स्ट्रा रख दिया है। तो यहाँ पे देखिए तीन इंच पे हमें मार्क करना होता है, आप दो इंच पे भी कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे इसको ला के हम मिलाएंगे। ये देखिए ये जो हमारी स्लीव्स हैं इसकी जो चौड़ाई है और यहाँ से हमको डीपनेस देनी है तीन इंच, ठीक है। ये जो हमने सेंटर लाइन जो हमारी मतलब पूरी लेंथ जो हमारी स्लीव्स की है दस इंच, वहीं से हमको तीन इंच डीपनेस देनी है। जो ऊपर की ओर हमने रखा है वो एक्स्ट्रा है, वो प्लीट्स के लिए रखा है। अब इस तरह से हमें इसकी शेप देनी है, लेकिन उससे पहले हम ये फ्रंट वाला जो है ना, दो पट्टियां हैं ना, एक पट्टी को कट करके अलग कर देंगे क्योंकि उसको हमें फिटिंग में लगाना है। तो यहाँ पे इस तरह से कुछ शेप दे देंगे अपनी स्लीव्स की, ये देखिए इस तरह से। अब इसको हम कट करके अलग कर देंगे। वेरी इजी, बहुत आसान होता है प्रिंसेस कट ब्लाउज की कटिंग करना। और बस इस कपड़े को हम अलग कर देंगे और ये हमारी जो स्लीव्स की कटिंग हो चुकी है, इसको अब हम ओपन करके देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से ये प्लीट्स आएंगी जब स्लीव्स बनेंगी तो। उसके बाद अब देखिए यहाँ पे इसके जो फ्रंट में हमें ये जो पट्टी जोड़नी है ये पूरी फिटिंग में जोड़नी है, इसके पीछे स्लीव्स में प्लीट्स आएंगी। तो यहाँ पे साढ़े पाँच इंच फिटिंग है, साढ़े छः इंच पे मैं इसको मार्क करके बाकी का एक्स्ट्रा कपड़ा जो है उसको कट करके निकाल दूंगी। तो ये साढ़े छः इंच पे मैंने इसको मार्क कर दिया है और एक्स्ट्रा कपड़ा हम कट करके निकाल देंगे।
आगे से पूरी फिटिंग में रहेगी, पीछे प्लीट्स आएँगी। ये देखिए, इतनी इतनी में प्लीट्स आएँगी पीछे। तो ये मेरी स्लीव्स की कटिंग भी डन होती है फ्रेंड्स। तो ये था मेरा आज का वीडियो। आपको अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। फिर मिलते हैं फ्रेंड्स नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।